नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Malti Sharma पर। दोस्तों, रसोई घर एक ऐसी जगह होती है जो अच्छी सेहत के साथ घर की सुख समृद्धि के लिए भी जुड़ी होती है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, रसोई घर में यह चीज़ लेकर कभी प्रवेश नहीं होना चाहिए, इससे पूरा घर परिवार बीमारी का सामना करता है। तो चलिए जानते हैं किचन में किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। पर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। नंबर वन, भगवान श्री कृष्ण बताते हैं रसोई घर को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। नंबर दो, खाना बनाते समय आपका मुंह पूर्व की तरफ होना चाहिए, उससे खाना खाने वालों की तबीयत अच्छी रहती है। नंबर तीन, घर में चाकू छुरियां ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ये नेगेटिव एनर्जी को दर्शाते हैं और घर में लड़ाई झगड़े ज़्यादा होते हैं। नंबर चार, रसोई घर में टूटे फूटे बर्तन नहीं होने चाहिए, इससे परिवार पर दोष लगता है। नंबर पाँच, रसोई घर में जूते चप्पल लेकर प्रवेश नहीं करना चाहिए, इससे माता अन्नपूर्णा नाराज हो जाती है। नंबर छः, शनिवार या मंगलवार को लोहे की चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए। नंबर सात, खाना बनाते समय खाने को बार बार चखना नहीं चाहिए, इससे माता अन्नपूर्णा नाराज हो कर चली जाती है और घर में आ जाती है गरीबी। पहले थोड़ा सा खाना गैस या चूल्हे पर चढ़ा देना चाहिए, फिर चख सकते हैं। ऐसा करने से घर में बरकत बनी रहती है। नंबर आठ, गरम तवे पर कभी पानी नहीं डालना चाहिए, इससे घर की सुख शांति चली जाती है। पहले तवे को थोड़ा ठंडा होने दें, उसके बाद ही धोना चाहिए। नंबर नौ, श्री कृष्ण कहते हैं कि घर में हमेशा जल का भरा पात्र, देसी घी और अनाज हमेशा रखना चाहिए, जैसे कि आटा और चावल ख़त्म होने से पहले ही मंगवा लेना चाहिए। ऐसा करने से धन धान्य की कोई कमी नहीं रहती। माता अन्नपूर्णा अपना वास ऐसे घर में हमेशा बनाए रखती है और ऐसा घर कभी दुखी नहीं रहता। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलती हूँ एक अच्छी सी बात के साथ। Thank you.